Hello everyone, welcome to Lecture Pad Education. इस वीडियो में हम आपके लिए एंशिएंट हिस्ट्री के टॉपिक पोस्ट मौर्य डायनेस्टी के टॉप 90 MCQ लेकर आए हैं। ये हमारा पार्ट फर्स्ट है, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, who founded the Shunga dynasty? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पुष्यमित्र शुंग। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। Shunga dynasty first Brahmin dynasty India में, और इसकी कैपिटल थी Vidisha. Pushyamitra Shunga Mitra also called destroyer of Buddhism in India. 84,000 stupa destroy कर रहे थे बुद्धिज्म के। मैक्सिमम डेवलपमेंट संस्कृत लैंग्वेज का इन्हीं ने करा था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first Indian ruler who had territory outside India? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कनिष्क। इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कनिष्क के बारे में। रूलर थे कुषाण डायनेस्टी के। कुषाण डायनेस्टी के फाउंडर हैं कुजुला कैडफिसेस। कुषाण डायनेस्टी कैपिटल है पेशावर। और कनिष्क को हम किस नाम से जानते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनको हम सेकंड अशोक के नाम से जानते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the greatest development in the Kushan period was in the field of. तो इसका करेक्ट आंसर है option B art. Important art बता देता हूँ आपको, दो इंपॉर्टेंट आर्ट है, गंधार स्कूल ऑफ आर्ट और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट। तो हम गंधार स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में जानते हैं पहले। ये बिलोंग करते थे Buddhism statue, muscular form of Buddhism बनाते थे ये लोग, और फ्यूजन थे ग्रीक रोमन और इंडियन स्टाइल का फ्यूजन था। Development unique style of Buddhism sculpture, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा हम देखते हैं मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट। ये यूज होता है इसमें रेड सैंड स्टोन, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Kanishka headless statue made in Mathura school of art. जो कनिष्क का हेडलेस स्टेच्यू है वो कहाँ बना है? मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट। और उसमें क्या यूज हुआ यूज हुआ है? सैंड स्टोन रेड कलर का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following assassinated the last Mughal king Brihadratha? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पुष्यमित्र शुंग। कुछ इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ आपको पुष्यमित्र शुंगा के बारे में। इन्होंने ऑर्गेनाइज कराया था दो अश्वमेध मग यज्ञ और वो परफॉर्म करा थे पतंजलि ने। और पतंजलि के बुक का नाम है महाभाष्य, जो कि फाउंडर है पतंजलि योगा के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, after the Maurya date most important kingdom in the Deccan in central India was at of. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सतवाहना। सतवाहना सतवाहना के फाउंडर हैं शिमुका और इसकी कैपिटल थी प्रतिष्ठान। अब कुछ मैं बता देता हूँ ruling dynasty of ancient India. इसकी ट्रिक है मेरे पास, हसीना, माशुका और ए ए। तो Hasina means pre Maurya dynasty, A में मतलब मौर्य डायनेस्टी, और शुका और और ए ए इसका है पोस्ट मौर्य डायनेस्टी में जो जो डायनेस्टी आती है उसके नाम। तो मैं ये देखिए, तो ये प्री प्री मौर्य डायनेस्टी है, ये मौर्य डायनेस्टी, ये पोस्ट मौर्य डायनेस्टी है। तो प्री मौर्य डायनेस्टी में एच ए मतलब है हर्यंका, एस आई मतलब है शिशुनाग और एन ए मतलब है नंदा डायनेस्टी, ए में मतलब मौर्य डायनेस्टी और S H U Shunga dynasty और के एन खनवा डायनेस्टी और ए ए मतलब आंध्र डायनेस्टी, जिसको हम सतवाहना डायनेस्टी के नाम से जानते हैं। ये कभी कभार सीक्वेंस में पूछा लिया जाता है एग्जाम में, तो आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the last ruler of Shunga dynasty was, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए देवभूति। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सतवाहना बिलोंग्स टू, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी आंध्रा रीजन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Shaka were finally overthrown by, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी गौतमीपुत्र सतकर्णी। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं गौतमीपुत्र सतकर्णी के बारे में। He killed Shaka ruler Nahapana, twenty third ruler था सतवाहना डायनेस्टी का, इशू कराया था लैंड कॉइन ऑफ इंडिया और he started donating lands to Brahmin. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्होंने अपनी नाम से पहले माँ का नाम यूज़ किया था, जैसे गौतमी, गौतमी इनके मदर का नाम था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following dynasties introduce the combined ruling system, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी शाका डायनेस्टी। कुछ इन्फॉर्मेशन देख लेना शाका डायनेस्टी के बारे में। ओरिजिन था सेंट्रल एशिया में, उज्जैन के रूलर थे विक्रमादित्य। 57 बीसी में स्टार्ट करा था इनने विक्रम संवत, 78 एडी में स्टार्ट करा शाका संवत। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों। ग्रेट रूलर थे इनके जो रुद्रदमन। रुद्रदमन ने इनोवेशन कराया था सुदर्शना लेक का, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाई थी, वो गुजरात में है। लास्ट रूलर थे शाका डायनेस्टी के रुद्रसेन थर्ड। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which Chinese general defeated Kanishka, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी पेन चाओ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who of the following ruler control the Silk route which start from China and pass through Central Asia, Afghanistan and Western Asia, तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन बी कनिष्क। अब हम कनिष्क के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। रूलर थे कुषाण डायनेस्टी के, 72 एडी में फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी कश्मीर में। 78 एडी में स्टार्ट कराया था शाखा ईरा और कोर्ट फिजिशियन थे इनके चरक। चरक ने लिखी थी कौन सी बुक? चरक संहिता। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इशू कराए थे कनिष्क ने प्योर गोल्ड कॉइन, जिसमें डेट और नेम टाइप कॉइन थे, जिसमें डेट और नाम भी लिखे थे।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following era is used by the government of India. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी शाह का एरा 78 एडी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who introduce the satrap system in the administrative setup. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी साका डायनेस्टी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the Gandhara art was the most significant feature of the. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है Kushan period. Kushan dynasty, Kushan dynasty के फाउंडर है कुजुला कैडफिसेस। सतवाना डायनेस्टी के फाउंडर है शिमुका। सुंगा डायनेस्टी के फाउंडर है पुष्यमित्र सुंगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the ruler of which dynasty started the practice of granting tax free villages of Brahman and Buddhist monks. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है सतवानास। मौर्य डायनेस्टी के फाउंडर है चंद्रगुप्त मौर्य। गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर है श्रीगुप्ता और चोलास डायनेस्टी के फाउंडर है विजयला। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who were the first king to issue gold coin in India. तो इसका करेक्ट आंसर है option B Indo Greek. Indo Greek rule कहाँ करते थे? इंडो बैक्ट्रियन अफगानिस्तान में। ग्रेट रूलर था इनका मिलिंदा, जिसने एडॉप्ट कर लिया था बुद्धिज्म को। और सोर्स कहाँ से पता चला हमें? इनका सोर्स था मिलिंद पानो। मिलिंद पानो जिस जो लिखा है नागसेन ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि मिलिंद पानो बुद्धिस्ट टेक्स्ट थी जो वो किसने लिखी थी? नागसेन ने लिखी थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following were contemporary of Kanishka. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी नागसेन, अश्वघोष, वासुमित्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है whose achievement have been describe in Junagadh inscription. तो इसका करेक्ट आंसर रुद्रदामन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the year of accession of Kanishka to throne was. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 78 एडी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the ruler of Kharavela was the great ruler of which Chedi dynasty. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कलिंग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the court physician of Kanishka. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी चरक। अब हम ऑप्शन नागार्जुन के बारे में देख लेते हैं। इनको हम आइंस्टाइन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं because he propounded idea of शून्यवाद। और ये फॉलोवर थे बुद्धिज्म, बुद्धिस्ट के फिलोसोफर और मॉक्स और टीचर थे। फाउंडर, इनने फाउंड किया था Madhyamik school of Mahayana school of Buddhism. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Madhyamik school of Mahayana school of Buddhism किसने फाउंड किया था? तो नागार्जुन ने किया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है at which of the following place was the headless statue of Kanishka found. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मथुरा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following dynasty was associated with Gandhara school of art. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कुषाण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Buddhist council during the reign of Kanishka was held at. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कश्मीर। हमारी चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुई हैं, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। 483 में फर्स्ट काउंसिल, सेकेंड सेकेंड 383 में, थर्ड काउंसिल 250 बीसी में और थर्ड फोर्थ काउंसिल 72 एडी में। किसने कराई है पहली काउंसिल? अजातशत्रु ने, फिर काल अशोका ने, अशोका ने और लास्ट काउंसिल कनिष्क ने कराई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following ruler have been mentioned as protector of varna system. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी खारवेला। हमारे चार हमारे चार वर्ण सिस्टम है, जैसे फर्स्ट है ब्राह्मण, फिर आते हैं क्षत्रिय, फिर आते हैं वैश्य, फिर आते हैं शूद्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is called as a second Ashoka. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कनिष्क। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to the invader in ancient India which one of the following correct chronological order. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, पहले आते ग्रीक, फिर आता है शाका, फिर आते कुषाण। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who renovate Sudarshana lake without using force labour. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी रुद्रदमन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was called by Vindhya Adhipati. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी गौतमीपुत्र सतकर्णी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Yavanika means gardens was introduced in India theatre by which of the following. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ग्रीक्स लेके आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who were the first king to issue gold coin in India. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इंडो ग्रीक्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the capital of Satavahana was located at. इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन है अमरावती। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, during the Sangam age which of the following dynasty was not power. तो पांड्या पावर में थी, चोलास और पल्लव भी पावर में थे, तो कौन सी डायनेस्टी पावर में थी? Option B Cheras. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to traditional the Sangam flourished at different place, which of the following place were associated with three Sangam. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है मदुरा एंड कपाटपुरम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the script used in earliest Tamil inscription. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ब्राह्मी।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who authored the Tamil epic Silappatikaram. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इलांगो अडिगाल। कुछ एक नोट दिया है, यहाँ लिखा है फादर ऑफ तमिल लिटरेचर, तो इसका करेक्ट आंसर है अगस्त्य। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Manimekalai is looked upon as dash Tamil. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है उड़ीसी। मनी मेकलाई बुक किसने लिखी है? चितलाई चतकारी। ये नोट है टू अमिल इपिक कौन कौन सी है? मनी मेकाई और शिल्पापदिकरम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये दोनों किसने बुक लिखी है? इलांगो अडिगल। इलांगो अडिगल ने लिखी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं कि दो तमिल इपिक के राइटर कौन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the external trade of the Sangam people was carried on mainly with. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है रोमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which language was used in literature of Sangam period. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी तमिल। मैं आपको एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ। देखिए इसमें three star means oldest Tamil literature कौन सी है, तो बुक का नाम है तोलकापियाम। ये फर्स्ट तमिल ग्रामर टेक्स्ट थी और ये लिखी थी तोलकापियान ने। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मैंने SSC, RRB सब एग्जामों में ये क्वेश्चन डायरेक्ट देखा है। आपको बिल्कुल याद रखना है कि तोलकापियम किसने लिखी थी, तोलकापियान ने, और ये फर्स्ट तमिल ग्रामर थी और ओल्डेस्ट तमिल लिटरेचर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the literature of Sangam age was written mostly in the form of. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी पोइट्री। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the cave in the rock cut temple of Ellora are. इसका करेक्ट आंसर है option D Hindu, Buddhist and Jainism. Ellora cave, Ellora cave कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, और ये बनवाई थी कृष्णा वन ने, जो कि राष्ट्रकूट डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। एलोरा केव थर्टी फोर है, जिसमें पाँच केव जैनिज्म से बिलोंग करती हैं, ट्वेल्व केव बुद्धिज्म से और सेवनटीन केव हिंदुज्म से बिलोंग करती हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the temple build during the medieval period by which of the following dynasty is known as seven pagodas. तो इसका करेक्ट आंसर है option C Pallavas. Seven pagodas also called Mahabalipuram temple, और ये बनवाया था नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने, जो कि पल्लव डायनेस्टी बिलोंग करते हैं, और ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the capital of Kakatiya dynasty. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी वारंगल। मदुरई की कैपिटल है पांड्यास की।
मदुरई, मदुरई किसकी कैपिटल थी? पांड्यास की। हम्पी कैपिटल थी विजयनगर एम्पायर की। और वो द्वार, द्वारा समुद्र, द्वारा समुद्र कैपिटल थी होशाला डायनेस्टी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Madurai was the capital of, तो मैंने बताया पांड्यास की कैपिटल थी। चोलास की कैपिटल थी थंजावुर, पल्लव की कैपिटल थी कांचीपुरम और राष्ट्रकूट डायनेस्टी की कैपिटल थी मान्यखेटा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितनी कैपिटल मैं आपको बता रहा हूँ ये एग्जाम में देखी जाती है। कंची वॉज कैपिटल ऑफ, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है पल्लव डायनेस्टी की कैपिटल थी। ये हमारा पार्ट फर्स्ट था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching lecture paid education.